दोस्तों अगर आप भी YouTube पर वीडियो देखते हैं तो YouTube के एक खास ऑप्शन यानी एक खास फीचर्स के बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए, जिसका नाम है YouTube ambient mode। और अगर अभी तक आपको ambient mode के बारे में नहीं पता है कि क्या होता है तो मेरी आज के इस वीडियो को ध्यान से कंप्लीट एंड तक जरूर देखिएगा। और आज के इस वीडियो में आपको फुल डिटेल के साथ बताऊंगा कि YouTube का ambient mode क्या होता है, इसका क्या मतलब होता है, ambient mode को कैसे ऑन ऑफ किया जाता है और इसको यूज करने से क्या फायदे होते हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मिलेगी हर खबर डंके की चोट पर। दोस्तों ambient mode क्या होता है, इसको कैसे यूज किया जाता है, इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे, तो ध्यान से जरूर देखना। सबसे पहले दोस्तों मैं क्या करता हूं, अपने YouTube app को ओपन कर लेता हूं। ठीक है, मैंने YouTube app open कर लिया है। अब ambient mode को कैसे यूज करना है, क्या मतलब होता है, तो मैं आपको अभी बता दे रहा हूं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले क्या करता हूं, अपने ही YouTube channel को ओपन कर लेता हूं, यानी अपने YouTube channel के वीडियो को ओपन कर लेता हूं। और यहाँ पे फ्रेंड्स मेरी कुछ लेटेस्ट वीडियो, तो मैं अपनी एक वीडियो को प्ले कर लेता हूँ। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे मेरी वीडियो प्ले हो गई है। अब दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ambient mode का मतलब ये होता है कि फ्रेंड्स बेटर लुक, यानी YouTube पे वीडियो को देखने का आपका जो एक्सपीरियंस है ना वो नेक्स्ट लेवल का हो जाएगा और आपको बेटर लुक देखने को मिलेगा। YouTube पे वीडियो देखने का जो एक्सपीरियंस है ना वो काफी चेंज हो जाएगा, यानी बहुत अच्छा हो जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे अब ambient mode को कैसे ऑन ऑफ करेंगे, ध्यान से सुनना। तो यहाँ पे दोस्तों आपको वीडियो देखने को मिल रही है मेरी, तो यहाँ पे किसी भी वीडियो को आप देखेंगे तो वीडियो के स्क्रीन पे आपको इस बार एक तरीके से एक बार टच करना है, ऊपर में सेटिंग्स का ऑप्शन आ जाएगा, तो सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको ambient mode देखने को मिलेगा। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखिए आपको ambient mode देखने को नहीं मिल रहा है, यानी फ्रेंड्स यहाँ पे कहीं भी ambient mode वाला जो ऑप्शन है, जो फीचर्स वो देखने को नहीं मिल रहा है। आखिर क्यों नहीं मिल रहा है, अब चलिए मैं इसके बारे में बता दूं। दोस्तों एक चीज ध्यान से देखिए, मैं जो YouTube app को जो ये ओपन किया हूं, ये जो वीडियो देख रहा हूं अपने या किसी और की भी मान लीजिए आप देखेंगे, तो यहाँ पे मैंने जो YouTube app को ओपन किया ना, ये लाइट मोड में ओपन किया है, यानी मेरे मोबाइल की जो स्क्रीन है ना ये व्हाइट मोड में है। और ambient mode कब ऑन होगा, जब आप अपने YouTube app को डार्क मोड में यानी डार्क थीम में ओपन करके रखेंगे तो ही आपको ambient mode वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने YouTube app को ना डार्क थीम में ओपन करना पड़ेगा, यानी डार्क मोड में ओपन करना पड़ेगा। और अगर आपको नहीं पता कि डार्क मोड में कैसे ओपन करते हैं तो चलिए ध्यान से देखना, मैं वो भी चीज आपको लाइव प्रूफ दिखा देता हूं। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली क्या करता हूं, यहाँ से बैक करके सीधे होम पेज पे आ जाता हूं। होम पेज पे आने के बाद दोस्तों मैं अपने यहाँ पे ऊपर में चैनल के लोगो पे क्लिक कर लेता हूं। उसके बाद नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन है उस पर क्लिक कर लेता हूं। उसके बाद सबसे ऊपर में जनरल का ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर लेना आपको। इस पे क्लिक करने के बाद तीसरे नंबर पे आपको एक फीचर्स देखने को मिलेगा, एक ऑप्शन जहां पे लिखा है अपीयरेंस। ठीक है, यहाँ पे लिखा है चूज your light और डार्क थीम प्रेफरेंस, तो मैं इस पे क्लिक कर देता हूं। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, यूज डिवाइस थीम, पहला है लाइट थीम, दूसरा है डार्क थीम। तो आपको डार्क थीम वाले नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके जो मोबाइल के जो थीम है ना, ये डार्क थीम में हो जाएगी, यानी ब्लैक स्क्रीन में ओपन हो जाएगी। मैं अभी आपको करके भी दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको ओपन कर देता हूँ। जैसे दोस्तों देखिए मैंने इसको यहाँ पे ओके किया, मेरा डार्क थीम यहाँ पे ओपन हो गया है। मैं यहाँ से बैक कर देता हूँ, फिर से बैक आ जाता हूँ और फिर से दोस्तों मैं अपने यूट्यूब वीडियो को यहाँ पे प्ले कर लेता हूँ। देखिए अब मैं वीडियो यहाँ पे प्ले कर लेता हूँ, अपनी वही वीडियो है मेरी चल रही है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज देखिए, मेरे डार्क थीम में जैसे ही मैंने ओके किया, ambient mode मेरा ऑन हो गया है और यहाँ पे लाइटिंग का कलर देखने को मिला टाइटल के पीछे, ठीक है। तो मैं फिर से क्या करता हूँ, अब इसको कैसे आप ऑन ऑफ करेंगे, तो यहाँ पे मैं वीडियो पे क्लिक कर देता हूँ। वीडियो पे क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे एक लिखा है ambient mode और यहाँ पे लिखा है ऑन। मैं इसको एक बार आपको ऑफ करके दिखाता हूँ, ठीक है। मैंने इसको ऑफ कर दिया। अब दोस्तों ध्यान से देखना, बहुत बारीकी चीज है, आपको जल्दी से समझ नहीं आएगा, लेकिन ध्यान से देखोगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। मैं यूट्यूब पे वीडियो देख रहा हूँ डार्क मोड में, डार्क थीम में। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए मेरी वीडियो है, वीडियो के नीचे मेरा टाइटल शो रहा है, टाइटल के नीचे जो बैकग्राउंड जो है ना वो एकदम डार्क है, एकदम ब्लैक में देखने को मिले। यहाँ पे कोई भी आपको एक्सपीरियंस नया लुक नहीं देखने को मिला। लेकिन दोस्तों डार्क मोड में ऑन कर दूंगा तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखना। तो फिर से मैं अब कैसे ऑन करते हैं, ब्लैक स्क्रीन में आने के बाद आपको क्या करना है, डार्क मोड को में कैसे ऑन करना है, तो आपको यहाँ पे वीडियो पे क्लिक कर देना है, सेटिंग्स पे आ जाना है, उसके बाद यहाँ पे ambient mode ऑफ लिखा है, इस पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये ऑन हो जाता है। अब ऑन होने के बाद दोस्तों देखिए जो मेरी वीडियो है ना, वीडियो के नीचे जो टाइटल है, टाइटल के नीचे वहां पे एक लाइटिंग शैडो शो हो रही है। यानी फ्रेंड्स आपकी वीडियो जिस हिसाब से होगी, जिस कलर में होगी, वैसा ही आपको यहाँ पे लाइटिंग शैडो शो होगी। इसी को बोला जाता है ambient mode. और इसको यूज करने से क्या होगा दोस्तों, आपको यूट्यूब पे वीडियो देखने का जो एक्सपीरियंस है ना काफी बेटर हो जाएगा। और साथ ही में दोस्तों आपके यूट्यूब की जो मोबाइल की जो बैटरी है ना, जब भी यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे तो आपकी मोबाइल की जो बैटरी है ना बहुत कम खर्च होगी, यानी खपत बहुत कम होगी, डिस्चार्ज बहुत कम होगी। तो ये ambient mode के फायदे होते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप एक यूट्यूब पे वीडियो देखने के शौकीन हैं तो आपको ब्लैक स्क्रीन को जरूर यूज करना चाहिए, यानी डार्क थीम को जरूर यूज करना चाहिए और डार्क थीम में आपको ambient mode को जरूर ऑन करके ट्राई जरूर करना चाहिए। I hope दोस्तों आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि ambient mode Kya hota Hai, इसका क्या मतलब होता है, कैसे इसको ऑन ऑफ किया जाता है, कैसे इसको यूज किया जाता है, इससे क्या फायदे मिलते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.